पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। हम लोग कलीसिया के चार जो मुख्य खास खासियत के विषय में मनन चिंतन कर रहे हैं। कल हम लोगों ने कलीसिया एक है इस पर मनन चिंतन किया। कलीसिया एक है क्योंकि क्रिस्त एक है, पवित्र आत्मा एक है, बपतिस्मा एक है और कलीसिया ईश्वर के उस शरीर का अंग है, इसलिए वो टुकड़ा टुकड़ा या अलग अलग कलीसिया नहीं हो सकता। तो कलीसिया एक है। अगला जो आइडेंटिटी या स्पेशलिटी कलीसिया का ये है, कलीसिया पवित्र है। ईश्वर पवित्र है, इसलिए ईश्वर का शरीर का जो अंग कलीसिया वो भी पवित्र है। यूहन्ना के सुसमाचार उसके अध्याय पंद्रह उसके वाक्य पांच में प्रभु ने कहा, तुम मुझ में रहो और मैं तुझ में रहूंगा। जब हम मसीह रूपी उस दाखलता में जुड़ कर के रहेगा, मसीह का वो पवित्रता हमारे अंदर आता है। कुरिन्थियों का दूसरा पत्र उसके अध्याय पांच वाक्य इक्कीस में हम लोगों ने पिछले क्लासों में मनन चिंतन भी किया था। ईश्वर ने चाहा ईसा मसीह हम पापी मनुष्यों का पाप का भागी बने, हमारे पापों को वह अपने ऊपर ले और उसका प्रायश्चित करे, जिससे जो प्रभु में जो पवित्रता है उनकी भागीदारी हम कर सकें। इसका मतलब प्रभु कलीसिया को पवित्र रखने के लिए ही इस संसार में आया और उस पवित्रता के लिए ही ईसा मसीह ने हमारे पापों का प्रायश्चित कर हमें पाप से मुक्ति दिया, ताकि हम पवित्र रहे। तो मसीह का कलीसिया, मसीह ने जिस कलीसिया की स्थापना किया वो पवित्र है। तो कलीसिया की स्थापना के समय पर भी मैंने आप लोगों को कहा था, कलीसिया का जो स्थापना करने का उद्देश्य कलीसिया की पवित्रता है, उन्हें ईसा मसीह द्वारा शुद्ध कर दिया जाए और एक संत बनने के लिए, पवित्र जीवन जीने के लिए, पवित्रता में रखने के लिए कलीसिया का सृष्टि हुई है। और हम लोग पवित्र वचन में लेवी ग्रंथ उसके अध्याय उन्नीस वाक्य दो के अंदर ईश्वर ने स्वयं कहा, मैं पवित्र हूं, इसलिए तुम भी पवित्र बने रहो।
पेत्रुस का पहला पत्र उसके अध्याय एक वाक्य पंद्रह में संत पेत्रुस लिखते हैं, जिसने तुमको बुलाया है वह पवित्र है। कलीसिया का मतलब है बुलाए हुए लोगों का समुदाय। हम बुलाए गए हैं, हमें बुलाने वाला पवित्र है, इसलिए समस्त आचरण में हमें पवित्र बना, बने रहना है। अर्थात हमारा बुलावा पवित्रता के लिए बुलाया है। हमें कलीसिया इसलिए बनाया है, बुला करके विश्वासियों का वो झुंड, वो कलीसिया इसलिए निर्माण किया है ताकि हम पवित्र रहे। तो कलीसिया पवित्र है। इब्रानियों का पत्र दिया है बारह वाक्य चौदह के अंदर लिखा है, पवित्रता के बगैर कोई ईश्वर का दर्शन भी नहीं कर सकता। ईश्वर का अनुभव दर्शन उन व्यक्तियों को मिलता है, उस कलीसिया का अंग को मिलता है जो पवित्रता की साधना करता है, पवित्रता में रहते हैं, मसीह के उस एकमात्र कलीसिया से जुड़े रहता है। कुलुस्सियों का पत्र उसके अध्याय तीन वाक्य दो में लिखा हुआ है, आप लोग ईश्वर की पवित्र एवं परम प्रिय चुनी हुई प्रजा है। हम चुनी हुई है और पवित्र प्रजा है, इसलिए हमें कलीसिया कहते हैं। इसका मतलब ईसा मसीह ने जिस कलीसिया की स्थापना की उस कलीसिया पवित्र है। उस पवित्रता के लिए हमें बुलाया है। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और एक निर्णय करें। ईसा मसीह ने मुझे चुना है, मुझे इस कलीसिया का सदस्य बनाया, ईश्वर का शरीर का अंग बनने के लिए मुझे बुलाया है। इसमें मैं सदा पवित्र रहूंगा। कैथोलिक कलीसिया का धर्म शिक्षा ग्रंथ उसका संख्या 823 में एवं 811 में, 823 में कलीसिया कैसे पवित्र है इसके विषय में आ, लिखा हुआ है। ईसा मसीह का शरीर का अंग होने के कारण मसीह पवित्र है, उसका शरीर का अंग भी इसलिए पवित्र है। उसने बपतिस्मा के द्वारा हम सबों को अपने शरीर का अंग बनाया है, कलीसिया का सदस्य बनाया। इस प्रकार हम उस कैथोलिक कलीसिया, एकमात्र कलीसिया से जुड़ करके मसीह का शरीर का अंग बनकर हम पवित्र है, हम संत बन गया है। और कैटेकिज्म 811 में लिखा है, वो पवित्र आत्मा प्रदान किया, पवित्र आत्मा प्रदान कर हमें शुद्ध किया है।
और वो पवित्र आत्मा पवित्र है, इसीलिए वो आत्मा से भरे हुए व्यक्ति भी पवित्र है, वो कलीसिया पवित्र है। वो पवित्र आत्मा के कारण कलीसिया पवित्र है, एक है, कैथोलिक है और प्रेरित है। ये गुण कलीसिया में पवित्र आत्मा के द्वारा दिया गया। यूहन्ना के सुसमाचार उसके अध्याय पंद्रह तीन में हम लोग पढ़ते हैं, तुमने जो वो वचन सुना है, जो प्रभु का जो वचन सुना है, प्रभु से जो वचन सुना है, उसके द्वारा हम शुद्ध हो गए हैं। अर्थात हमें शुद्ध करने वाला अगली बात है आ ईश्वर का वचन। ईश्वर को वचन को सही रूप से समझ करके ग्रहण करेंगे, उसके अनुसार जीवन जिएँगे, तब हम पवित्र बनते हैं। ईसा मसीह ने सात संस्कारों की स्थापना की। इन सात संस्कार हमें शुद्ध करने वाला, पवित्र करने वाला संस्कार है। चाहे बपतिस्मा संस्कार हो, चाहे दृढ़ीकरण संस्कार हो, मिस्सा बलिदान हो, या रोगी विलेपन हो, या विवाह संस्कार हो, या पुरोहिताई संस्कार हो, सारे संस्कारों में हम पवित्र आत्मा को ग्रहण करते हैं और हम पवित्र बनते हैं। तो आइए हम विश्वास करें, हम उस कलीसिया का सदस्य है जो पवित्र है। हम उस कलीसिया से जुड़े रहने के कारण हम स्वयं पवित्र बन गए। ये कलीसिया मसीह से हमें जोड़ कर रखता है, मसीह का अंग बनाता है। उस मसीह से जुड़ के रह रहकर हम एक पवित्र जीवन जिएँगे, क्योंकि हमें पवित्रता के लिए बुलाया है। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।